यह लड़का उसे खाने को नहीं है, छोटा सा पंखा लिये हुए, उसने खुद को बनाया, अपने पिता को दिखाता है, जो हवा से चलता है और बिजली पैदा करता है, रेडियो चलने लगता है, लड़के ने यहां तक दिया कि वो बना सकता है, एक बड़ा जनरेटर, जिस से, खेतों में पानी ला सकते थे, लेकिन बहुत सारे सामान की जरूरत पड़ेगी, घर की एकलोती साइकल, लेकिन कौन भरोसा कर सकता है, वो लड़का जिसने अपनी पढ़ाई भी पूरी नहीं की थी, पापा इतने गुसे में थे, उसे थपड़ मार देता है, छोटा जन की कोई परवा नहीं थी, वो बीच को कीचर से बचाना चाहता है, लेकिन सब बेकार है, तूफान के बाद, अकाल पड़ गया, मिटी सूप गई, बिना पानी की एक बूंद के, सारी फसले मर चुकी हैं, सभी ने कस्य उठाई, और जमीन खोदने लगे, पैसे वाले लोग क खड़े होने के लिए कहा, लड़के से माफी मागी, यहां हम मुफ्क में नहीं पढ़ाते हैं, सिर्फ इसलिए कि उसके पास ट्यूशन फीज देने के लिए पैसे नहीं थे, विलियम ने कहा कि उसके पिता पैसे देंगे, वो शब, खुद लड़का भी इस बात पर यकीन नहीं करता, लगातार सुखा, जीना दुबर हो रहा था, सोचना बेका था, पाई के फीज के बारे में, यह लड़का ग्यान के लिए तरसता है, लेकिन इस थिती में, यह सोचने का तरीका कितना ब्रामक है, विलियम अपना पेट भरने के लिए पक्षियों को पकरना चाहत है, कितनी बेकार जगह है, वहाँ कोई पक्षी भी नहीं था, पिता घर में देखता है, घर का सारा खाना गंभीर रूप से खराब हो गया है, परिवार, केवल दो महीने तक ही खा सकते था, लेकिन अगली फसल, एक साल बाद होगी, उसने अपने बेटे को पकड़ने के लि लेकिन विलियम करीब नहीं आया, वो बहुत डरा हुआ था, कतार में खड़े लोगों की संख्या बहुत है, लोगों की गिंती, और राशन कम था, वो नीचे से घुसकर, आधा बैक खाना खरीद लाता है, लेकिन घर जाते हुए वो मुश्किल में पढ़ गया, सभी को बै पारिश नहीं होती, तो वे भुख से मर जाएंगे, यह एक बहुत ही जादूई बाइक है, बस पहिया चलाओ, बल्ग चमकेगा, बल्ग जग जाता है, चमकती रोशनी, इस बेचारे लगके के चेहरे पर पढ़ी, लगके का सोचने का तरीका बहुत ही अलग था, नीचे से अलावा उन्होंने उसे के बारे में सिखाया, जनरेटर का कार्य सिध्धान्त, विलियम को समझ नहीं आया, लेकिन वो अभी भी उत्साहित है, यह सिर्फ ग्यान की प्यास नहीं है, साथ ही पूरे गाउं की भी उमीद है, शिक्षक ने उसे सिर्फ एक विचार दिया, वो पुस्तकाले जाता है, उतर खोजने के लिए वहाँ जाता है, लेकिन विलियम सिर्फ इसलिए ट्यूशन फीस नहीं दी, इसलिए उसे स्कूल द्वारा निश्कासित कर दिया गया है, वो पुस्तकाले में प्रवेश नहीं कर सका, तो उसने टीचर को धमकाया, और चला जात विलियम ने शिक्षक और उसकी बेहन तहखाने में प्यार के बारे में बात करते देखा, विलियम बहुत गुस्से में है, शिक्षक से बदला लेना चाहता है, वो फैसला करता है, शिक्षक की साइकल को तो ने का, वो तो नहीं वाला था, वो बल्ग को फिर देखता है, शि प्रिसे खेतों की सिंचाई के लिए पानी ला सकते हैं, जेनरेटर बनाने के लिए कबार के धेर में वह समान उठाता है, डीसी के जेनरेटर के लिए शिक्षक उसकी मदद करेगी, विलियम अपना लक्षे बना लेता है, यह शिक्षक की बाइक है, लेकिन वो यह नहीं जानत रखता है, विलियम इंतजार नहीं करता, वो मदद करने के लिए अपने दोस्तों को ढूनता है, बैटरीज की बजाए वो मोटर प्रयोग करता है, और मोटर को लकडी की पंखडियों से जोड़ देता है, जनरेटर को रेडियों से कनेक्ट कर देता है, पंखडियां धीरे धी जाता है, एक विशाल जनरेटर, सूखे की समस्या को हल करने के लिए, लेकिन उन्हें बलिदान की जरूरत है, उनकी साइकल, सभी चीजे तैयार है, बस एक बड़ी चक्री चाहिए, लेकिन कौन भरोसा कर सकता है, एक लड़का, जिसने अभी तक सनातक नहीं किया है, वो कठि विलियम को काम पर ले गए, लेकिन मिटी इतनी सूखी है, फसल कैसे उगा सकते हैं, इस सूखे के मौसम में कुछ ही महीने बचे हैं, आसपास के घर सूनसान, बाकी निवासी, बस मौत का इंतजार कर रहे हैं, विलियम ने अपने दोस्तों को लेकर, एक साथ उसके पिता के पास जाता है, वे उसके पिता को मनाना चाहते हैं, साइकल देने के लिए, लेकिन परिणाम अभी भी वही है, सिर्फ डांटना नहीं, बाहर भी निकाल दिया, लेकिन उसने हार नहीं मानी, क्योंकि उसे उस पर भरोसा था, ग्यान जीवन बचा सकता है, चीजें अचानक ब उन्होंने कहा कि जीवन सपनों से भरा है, कुछ बाते जूत होती हैं, वो बहुत बुरा है, लेकिन विलियम पिता को कहता है, जूत बोलने की कोई जरूरत नहीं है, भले ही यह सपना नहों, क्योंकि पापा लगातार उसे स्कूल ले जाते हैं, तो उसके दिल में, पिता ज पांप सफलता पूरवक बनाया गया, वो पानी के पांप को कुए में ले आया, जनरेटर के तार में जोड़कर एक बड़ा पंखा भी बनाया, पंखे घुमने लगते हैं, जनरेटर ने काम करना शुरू कर दिया, पानी निकलने लगता है, पिता और पुत्र विलियम ने ए उनकी लगन के कारण, उसने गाउं के सभी लोगों को जीवन दिया, विलियम ने आखिरकार गाउं छोड़ दिया, विलियम ने बाहर जाकर पर्यावरन विज्ञान के क्षेत्र में भी सरवोच उपलब्धी मिली, एक इंटर्व्यू में उन्होंने कहा, ज्यान की शक्ती ज ज्यान देश को बदल सकता है, जैसे चावल की प्रकार को चुननना भी ज्यान है, और हमारा समय, यह ज्यान गंगा है, जो बीते हुए समय को, एक समरिध और अधिक सुन्दर भविश्य का निर्मान करने के लिए है, शायद हमारे पूर्वजों ने यही कामना की, तो कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप क्या कर रहे हैं, आपको विश्वास करना चाहिए कि ग्यान बास्तव में भागे बदल सकता है, ग्यान के बिना भागे बदलने का कोई उपाय नहीं है, हम क्या कर सकते हैं, ठीक है, मैंने आज बहुत बात की, तुम क्या देखना चाहते हो, टि